हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग MULTIPLICATION पढ़ने वाले हैं और हम लोग जो मल्टीप्लाई करेंगे नंबर्स को वो बाय LTICE METHOD, मीन्स हम LTICE METHOD का यूज़ करके नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। आपकी ये फर्स्ट प्रॉब्लम है जो कि आप देख पा रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर। आपको 58 में मल्टीप्लाई करना है 3 से, ठीक है। तो LTICE METHOD में हम नंबर्स को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, सबसे पहले हम LTICE METHOD में एक बॉक्स ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। इस तरह से हम लोग एक बॉक्स ड्रॉ करते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, और फिर इस बॉक्स को टू पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। क्लियर हुआ? सबसे पहले इस तरह से जितने नंबर गिवन होंगे, ज़रूरी नहीं कि हम दो ही बॉक्स ड्रॉ करें। जैसे यहाँ पे टू डिजिट को वन डिजिट से मल्टीप्लाई करना है तो इसीलिए हम टू बॉक्स ही यहाँ ड्रॉ करेंगे, ठीक है। टू बॉक्स आपने ड्रॉ कर दिया और हर एक बॉक्स में आप इस तरह से इसे डिवाइड कर देंगे, टू पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे। फर्स्ट, अ, बॉक्स में आप क्या लिखेंगे, पीछे की तरफ से नंबर राइट करेंगे, पीछे वाले नंबर को पीछे वाले बॉक्स, अ, के ऊपर राइट करेंगे और आगे वाले नंबर को आगे वाले ब-, अ, बॉक्स के ऊपर राइट कर देंगे। और इस साइड में इधर की तरफ आप क्या करेंगे, जिस नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे होंगे उन्हें राइट कर देंगे। अब आप इन्हें मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करिए। आप क्या करेंगे, यहाँ पर टेबल काउंट करेंगे 3 की 8 टाइम। तो आप 3 की टेबल 8 टाइम काउंट करेंगे, देन आपको क्या फाइंड होगा, 3 8 जा 24। तो आपको, अ, 2 डिजिट फाइंड हो गए। आपने फर्स्ट जो डिजिट होगी उसे ऊपर वाले बॉक्स में और जो पीछे के डिजिट होगी उसे नीचे वाले बॉक्स में राइट कर देंगे। अगेन आप टेबल काउंट करिए, 3 की टेबल 5 टाइम, 3 5 जा 15, और 15 में भी क्या होते हैं, 2 डिजिट आते हैं। तो फर्स्ट वाली डिज-, अ, डिजिट जो होगी वो अपर वाले बॉक्स में राइट करेंगे, ऊपर वाले बॉक्स में, और जो पीछे वाले डिजिट होगी उसे नीचे वाले बॉक्स में राइट कर देंगे। इसे राइट करने के बाद अब हम इसे प्लस करेंगे। तो प्लस किस तरह से करना है, इसके अकॉर्डिंग करना है, जो बॉक्स जिसके सामने आ रहा है उस तरह से। तो देखिए यहाँ पे इसके सामने कोई बॉक्स नहीं आ रहा है, तो मीन्स ये बॉक्स जो है बस अकेला है। तो यहाँ पे कौन सा नंबर हो गया, 4, और यहाँ पे दो बॉक्स हैं, तो फर्स्ट बॉक्स में 5 और सेकेंड में कितना है, 2, तो फ-, अ, 5 प्लस 2 7, और इस बॉक्स में कितने नंबर हैं, ओनली सिंगल 1। तो इस तरह से ये आपका क्या हो गया आंसर। तो आपका आंसर क्या आ गया, 174। ये क्या हो गया आपका आंसर हो गया। क्लियर हुआ? इसी तरह से LTICE METHOD में हम सॉल्व करते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम देख लेते हैं आप।
नेक्स्ट प्रॉब्लम आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। अब जो आपको नेक्स्ट नंबर मल्टीप्लाई करना है, उसमें क्या करना है आपको? 42 को मल्टीप्लाई करना है 35 से, ठीक है? 42 into thirty five same work करेंगे, यहाँ पे जो बॉक्स ड्रॉ करेंगे वो ध्यान से करेंगे। यहाँ पर आपको टू नंबर डिजिट को टू डिजिट में मल्टीप्लाई करना है तो इस तरह से आपको फोर बॉक्सेस ड्रॉ करने होंगे, ठीक है? आपने इस तरह से ड्रॉ किया और फिर इस तरह से इस बॉक्स को फोर पार्ट में डिवाइड कर दिया। अब हर एक बॉक्स को आप टू टू पार्ट में डिवाइड करेंगे, ठीक है? यहाँ पे टू डिजिट को टू डिजिट से मल्टीप्लाई करना है, जैसे कि आप इसमें देख पा रहे होंगे।
है।
तो एक साइड में हम लोग 42 को राइट कर देंगे और दूसरे साइड में हम लोग 35 को राइट कर देंगे और फिर मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करेंगे। तो मल्टीप्लाई कैसे करेंगे? अब आप क्या करेंगे, सबसे पहले थ्री की टेबल काउंट करेंगे टू टाइम। थ्री टू जा सिक्स और सिक्स में सिर्फ़ एक डिजिट मिल रही है तो इसलिए आप क्या करेंगे, ऊपर वाले बॉक्स में ज़ीरो राइट करेंगे और नीचे वाले बॉक्स में सिक्स राइट कर देंगे। जब डिजिट सिंगल मिलती है तो ऊपर वाले बॉक्स में ज़ीरो राइट करते हैं और जो नंबर आता है उसे नीचे वाले बॉक्स में राइट कर देते हैं। आगे समझ में? फिर से अब आगे क्या करेंगे आप? अगेन आपको करना है थ्री की टेबल काउंट करनी है फोर टाइम। थ्री फोर जा ट्वेल्व, ट्वेल्व में दो डिजिट है तो आगे वाला डिजिट अपर बॉक्स में, पीछे वाला डिजिट लोअर बॉक्स में राइट कर दिया इस तरह से। तो ये हो गया थ्री से मल्टीप्लाई करना। अब नेक्स्ट हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे। फाइव की टेबल काउंट करेंगे टू टाइम, फाइव टू जा टेन, तो हम लोग इस तरह से टेन को यहाँ फिल कर दिए हैं। अगेन अब फाइव की टेबल काउंट करेंगे फोर टाइम, फाइव फोर जा ट्वेंटी, आपने ट्वेंटी को भी यहाँ पर फिल कर दिया, ठीक है, जैसे कि इस बॉक्स में आप देख पा रहे होंगे। अब हम क्या करेंगे, नंबर्स को प्लस कर लेंगे, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे मैंने समझाया था, इस तरह से बिल्कुल जो बॉक्स जिसके सामने आएँगे वो उन, उसके अकॉर्डिंग उन्हें हम प्लस कर लेते हैं। तो देखिए स्टार्ट के बॉक्स जो होता है वो अकेला ही है, इसके सामने कोई बॉक्स नहीं आ रहा है, तो जो भी डिजिट होगी यहाँ आपने राइट कर दी। फिर यहाँ पे थ्री बॉक्सेस थे, six plus one seven, seven plus zero seven, तो आपने यहाँ सेवन राइट कर दिया। नेक्स्ट आपने किया ज़ीरो में फोर प्लस टू प्लस किया, देन टू आएगा और टू में फिर से टू प्लस करेंगे देन फोर, तो आपने इस बॉक्स के सामने राइट कर दिया। और यहाँ पर ये सिंगल बॉक्स था तो आपने यहाँ पर वन राइट कर दिया। इस तरह से आप देख सकते हैं पूरा सोल्यूशन। तो अब आप आंसर कैसे लिखेंगे, तो आंसर लिखने के लिए आपको क्या करना है, इस साइड से आप लिखना स्टार्ट करेंगे। पहले वन फोर सेवन ज़ीरो, ठीक है। आंसर को कैसे लिखना स्टार्ट करेंगे? आप आंसर को लिखना स्टार्ट करेंगे from this side through to this side, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ तक आपको नंबर लिखना है तो आपको आंसर फाइंड आउट हो जाएगा। तो आपने आंसर क्या लिख दिया यहाँ पर? आपका जो आंसर आ रहा था वो आ गया यहाँ पे one four seven zero, means answer आ गया आपका one thousand four hundred seventy. ये आपका क्या हो गया? आंसर हो गया। क्लियर हो गया सारे स्टूडेंट को? चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। ये जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है आपके स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आपको क्या करना है? सिंपल मल्टीप्लाई, और किसको किसमें मल्टीप्लाई करना है? 247 को मल्टीप्लाई करना है 38 से, ठीक है। 247 को मल्टीप्लाई करना है 38 से। सेम वर्क करेंगे आप। यहाँ पर ऊपर वाले बॉक्सेस में क्या करेंगे, third two hundred forty seven write कर दिया और इस साइड में आपने थर्टी एट को राइट कर दिया है। और सेम वर्क करेंगे मल्टीप्लाई करने का, तो इन्हें चलिए मल्टीप्लाई कर लेते हैं। सबसे पहले आप स्टार्ट करेंगे थ्री से, थ्री की टेबल काउंट करेंगे सेवन टाइम, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, तो आपने यहाँ पे फर्स्ट बॉक्स में ट्वेंटी वन को फिल कर दिया, टू को ऊपर और वन को नीचे की तरफ। नेक्स्ट क्या करेंगे, थ्री की टेबल काउंट करेंगे फोर टाइम, थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व में भी आपने इस तरह से यहाँ पर फिल कर दिया है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या करेंगे यहाँ पे थ्री की टेबल काउंट करेंगे टू टाइम, थ्री टू जा सिक्स आ जाएगा, तो सिक्स में सिंगल डिजिट है, अगर सिंगल डिजिट हो तो अपर वाले बॉक्स में ज़ीरो लिखते हैं और जो नंबर आया होता है उसे लोअर बॉक्स में फिल कर देते हैं। अब हम नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे। नेक्स्ट नंबर क्या है हमारा, एट है, तो अब हम एट से मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करेंगे। तो एट की टेबल आप काउंट करिए सेवन टाइम, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, तो आपने फिफ्टी सिक्स को इस बॉक्स में फिल कर दिया है। नेक्स्ट क्या करेंगे आप, एट की टेबल काउंट करेंगे फोर टाइम, एट फोर जा थर्टी टू, तो आपने इस बॉक्स में थर्टी टू को फिल कर दिया है। नेक्स्ट आप एट की टेबल काउंट करेंगे टू टाइम, एट टू जा सिक्सटीन, और उसे भी आपने यहाँ बॉक्स में फिल कर दिया है। होप आप सब लोग देख पा रहे होंगे कि नंबर्स को कैसे हम लोग फिल कर रहे हैं, ठीक है। अब ये सारे नंबर्स यहाँ पे फिल हो गए हैं, तो उसके बाद हमें क्या करना होता है, इन्हें प्लस कर लेना होता है। तो चलिए फिर अब हम इन्हें प्लस कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए इनको प्लस कैसे किया गया है, सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए हम लोगों ने इन्हें प्लस किया है, बिल्कुल इसी तरह से लाइन से इन्हें प्लस किया गया है। जो बॉक्स जिसके सामने आए हैं उन बॉक्स को उसमें प्लस किया गया है।
तो प्लस करिए अब आप इन नंबर्स को। यहाँ पर सिक्स है तो आप सिक्स को सच यहाँ पर राइट कर देंगे। और यहाँ पर क्या है? One plus five six six plus two eight तो आपने यहाँ पे राइट कर दिया eight. Again two plus two four four plus three seven seven plus six thirteen और थर्टीन का आपने यहाँ पर क्या राइट किया? थ्री राइट कर दिया है। और वन जो हो जाएगा वो इस साइड में यहाँ पर कैरी हो जाएगा। मीन्स जो आगे वाला बॉक्स होगा उसमें वन कैरी हो जाएगा तो आप यहाँ पर वन क्या कर देंगे? कैरी कर देंगे। वन में सिक्स प्लस करेंगे then seven seven plus one eight और कैरी नाइन। तो आपने यहाँ पे क्या राइट कर दिया? नाइन। तो इस तरह से जो आप आंसर लिखेंगे वो आपका आंसर क्या हो जाएगा? Nine three eight six means nine thousand three hundred eighty six. ये आपका क्या हो गया? आंसर हो गया। आई होप सारे बच्चों को क्लियर हो गया होगा और बहुत अच्छे से समझ में आया होगा उन्हें। तो चलिए स्टूडेंट, अब मैं आपको कुछ वर्क दे देती हूँ जो कि आपको करना होगा। तो स्टूडेंट, जो आपको वर्क करना है फ्रॉम एक्सरसाइज 3.4 से, वो हो जाएगा प्रॉब्लम फ़र्स्ट। प्रॉब्लम फ़र्स्ट में जितने भी प्रॉब्लम्स हैं फ्रॉम ए टू आई, इन सारे प्रॉब्लम्स को आपको अपनी कॉपी में सॉल्व करना है। ए टू आई क्लियर हुआ? सो स्टूडेंट, आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करेंगे।